दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल IND Hindi tech में। दोस्तों 1 जून 2021 से कुछ नियम में बदलाव किए जाएंगे, कुछ नया नियम आने वाली है। तो आज के इस video में इसी के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि पाँच से ऊपर नियम के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। आप video के अंत तक बने रहे, बहुत ही महत्वपूर्ण video है आप लोगों के लिए। सबसे पहला अपडेट आईटीआर की नई वेबसाइट। जी हाँ दोस्तों, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो इसका नया वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा income tax dot G O V dot in. जो वेबसाइट यहाँ पर जो है 7 जून 2021 को लॉन्च होगी। यहाँ पर जो है लिंक वगैरह सारा कुछ बता दिया गया है। अभी जो पुराना वेबसाइट है वो यहाँ पर income tax India e filing dot G O V dot in है और यहाँ पर 1 से लेकर 6 जून तक ये जो पुराना वाला वेबसाइट है इसका इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे। यह 6 दिन के लिए जो है वेबसाइट अंडर कंस्ट्रक्शंस में रहेगा और नया वेबसाइट आने के बाद आईटीआर दाखिल करने का अंदाज और एक्सपीरियंस बिल्कुल बदलने वाला है। एक नया लुक के साथ, एक नया फीचर्स के साथ आपको जो है नया वाला वेबसाइट देखने को मिलेगा 7 जून 2021 से। तो यहाँ पर जो भी आपको फिलअप वगैरह करना है वो 31 मई तक आप कर लीजिए, क्योंकि उधर जो है 6 दिन तक आप जो है काम नहीं कर पाएंगे। 6 दिन तक ये वाला वेबसाइट बंद रहेगा पुराना वाला, और 7 जून से नया वाला वेबसाइट काम करेगा। दूसरा अपडेट दोस्तों यहाँ पर गूगल स्टोरेज पॉलिसी को लेकर है। पहले की तरह गूगल फोटोज में आप अनलिमिटेड फोटोज अपलोड नहीं कर पाएंगे, पिक्चर्स अपलोड नहीं कर पाएंगे। दरअसल गूगल स्टोरेज पॉलिसी जो है 1 जून से बदलने वाला है। आपको बता दें कि पहले गूगल ड्राइव में 25 जीबी का स्पेस दिया जाता था, लेकिन अब गूगल के मुताबिक 15 जीबी का स्पेस होगा, जिसमें गूगल का सारा प्रोडक्ट होगा, जैसे गूगल का जीमेल हो गया, उसके बाद गूगल ड्राइव हो गया, गूगल फोटोज हो गया, ये सभी जो है यहाँ पर शामिल रहेंगे। तो आप जो है 1 जून 2021 के बाद से 15 जीबी तक ही आप इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आपको इससे ज़्यादा स्पेस चाहिए तो आपको जो है अलग से पैसा देना पड़ेगा। तो 1 जून 2021 से यहाँ पर ये चीज़ें लागू हो रही है। दोस्तों तीसरा जो अपडेट है वो यहाँ पर चेक पेमेंट को लेकर है। बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से पॉजिटिव पे सिस्टम जो है 1 जून से लागू कर दिया जाएगा, जो कि 1 जून से चेक पेमेंट के तरीका में बदलाव आने वाला है। यह बदलाव फिलहाल बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहकों के लिए है। दरअसल बैंक ने अपने कस्टमर्स के लिए पॉजिटिव पे कंफर्मेशन नियम अनिवार्य किया है, जिससे चेक संबंधित फर्जीवाड़े से बचा जा सकता है। इसके अनुसार जब ग्राहक किसी को चेक जारी करेगा तो बैंक जो है ग्राहक से उस चेक की पूरी डिटेल्स दोबारा लेगी। इस क्रॉस चेकिंग के दौरान अगर कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो उस चेक को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। हालांकि बैंक ने ग्राहकों को सहूलियत देते हुए कहा है कि पचास हजार रुपए से ऊपर के भुगतान पर ही पॉजिटिव पे कंफर्मेशन का नियम लागू रहेगा, जो कि आप बैंक को रिकन्फर्मेशन दे सकते हैं इंटरनेट बैंकिंग की मदद से, मोबाइल बैंकिंग की मदद से, ब्रांच विजिट करके, एसएमएस की मदद से या फिर कॉल सेंटर की मदद से। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया गया है कि आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। मोबाइल बैंकिंग में आपको सबसे पहले मोबाइल बैंकिंग को ऑन करना पड़ेगा, लॉगिन वगैरह करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट सर्विसेज के ऑप्शंस में पॉजिटिव पे कंफर्मेशन की ऑप्शंस मिलेंगे, जहां पर आपको अपना अकाउंट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद चेक नंबर आपको एंटर करना होगा, अमाउंट एंटर करना होगा, पेई का नाम आपको डालना पड़ेगा, डेट डालना होगा, ट्रांजैक्शंस कोड डालना होगा। ये सारी चीज़ें आपको डालकर उसके बाद एम पिन डालकर कंफर्म करके सबमिट कर देना होगा। उसी प्रकार से आप यहाँ पर एसएमएस के जरिए भी आप ये काम कर सकते हैं। यहाँ पर पूरा डिटेल दिया गया है, आप एक बार समझ लीजिएगा। दोस्तों उसके बाद अगला जो अपडेट है वो कैनरा बैंक और सिंडिकेट बैंक के ग्राहकों के लिए है। कैनरा और सिंडिकेट बैंक के ग्राहकों को आईएफएससी कोड 30 जून तक अपडेट कर देना होगा। आपको बता दें कि सिंडिकेट बैंक का कैनरा बैंक में विलय हो चुका है। पहले सिंडिकेट बैंक का आईएफएससी कोड SYNB से शुरू होता था, जो कि मैं आपको यहां पर बता देना चाहूँगा। यहां पर देख सकते हैं SYNB से यहां पर सिंडिकेट बैंक का जो है आईएफएससी कोड शुरू हुआ है, जो कि 30 जून के बाद ये असामान्य हो जाएगा। इसका कोई भी यहाँ पर आ, मतलब नहीं रहेगा, ये जो है काम नहीं करेगा। तो आप जो है यहाँ पर ब्रांच से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर आइए Canara bank dot com slash I F S C, उसके बाद डॉट एच टी एम एल आपको लगाना है और यहाँ पर इस वाले पेज पर आओगे और आने के बाद आप यहाँ पर एक नया आईएफएससी कोड को फाइंड कर पाओगे, जो कि आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर पुराना वाला डालना है और यहाँ पर बगल में आपको ऑप्शंस मिलेगा click here to get new IFSC, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो आपको एक नया आईएफएससी कोड बता दिया जाएगा, यहाँ पर दे दिया जाएगा, नहीं तो आप ब्रांच से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो कि मैं आपको देना चाहूंगा पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से। पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से ये जानकारी दिया गया है कि जो यहाँ पर ओबीसी बैंक का चेक है वो 30 जून 2021 तक ही वैलिड रहेगा। इससे पहले आप जो है बदल लीजिएगा, नहीं तो 30 जून 2021 के बाद से यहाँ पर चेकबुक जो है पुराना वाला काम नहीं करेगा। ये चीज़ आप देख लीजिएगा। अगर आप जो है ओबीसी बैंक के ग्राहक हैं या फिर यूबीआई बैंक का ग्राहक है तो आप ये चीज़ देख लीजिएगा। 30 जून 2021 से पहले आपको नया वाला चेक ले लेना है। अगर नहीं लोगे तो 30 जून 2021 के बाद से पुराना वाला चेक काम नहीं करेगा। Axis Bank की तरफ से एक नया चार्जेस लागू किया गया है जून 2021 से क्रेडिट कार्ड वालों के लिए। क्रेडिट कार्ड पर इंटरेस्ट रेट जो है बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही अगर आप क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉ करते हैं तो उस पर भी अब आपको ज़्यादा चार्ज देना पड़ेगा। तो आप एक बार देख लीजिएगा कि किस प्रकार से चार्जेस मेंशन की गई है और आप जो है लेट पेमेंट के चक्कर में नहीं पड़िएगा, टाइम से आप पेमेंट कर दीजिएगा। आप यहाँ पर पूरा तरह से पेमेंट करिएगा ताकि आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज देना ना पड़े। अगर एक्स्ट्रा चार्ज की बात आती है तो बहुत ज़्यादा अब आपसे चार्ज किया जाएगा इंटरेस्ट रेट के अनुसार से। दोस्तों अगला जो अपडेट है वो यहाँ पर एलपीजी सिलेंडर के दाम को लेकर है। फिलहाल एलपीजी सिलेंडर का दाम आठ सौ नौ रुपया है। यह चौदह दशमलव दो किलो वाले सिलेंडर अर्थात घरेलू सिलेंडर की कीमत है, जिसका प्राइस 1 जून 2021 से बदलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल तेल कंपनियां हर महीने एलपीजी सिलेंडर के प्राइस में रिवाइज करती है, तो इसलिए 1 जून से जो है इसका रेट बदलने वाला है, इसमें बदलाव होने वाला है। अब घटाया भी जा सकता है, बढ़ाया भी जा सकता है, ये 1 जून 2021 के बाद ही पता चल पाएगा। दोस्तों अगले अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि अगला अपडेट है small saving scheme interest rate में बदलाव को लेकर, जो कि सरकार द्वारा हर तीसरे महीने छोटी बचत योजनाओं के ब्याज दर में बदलाव किया जाता है। इसे लेकर सरकार समीक्षा करती है। आपको बता दें कि पिछले बार सरकार ने इसकी इंटरेस्ट रेट में कटौती की थी, लेकिन विरोध के बाद इसे वापस ले लिया गया। ऐसे में यदि इस बार जो है इसके इंटरेस्ट रेट घटाए गए तो यहाँ पर ईपीएफ, एनएससी और sukanya samriddhi yojana समेत अन्य योजनाओं का लाभ ले रहे ग्राहकों को तगड़ा झटका लग सकता है। दोस्तों अगला जो अपडेट निकल कर आया है वो यहाँ पर गोल्ड हॉल मार्किंग नियम को लेकर आया है। गोल्ड हॉल मार्किंग के नियम जो है 15 जून 2021 से बदलने वाली है। गोल्ड हॉल मार्किंग के नियम में 15 जून से बदलाव होने वाला है। हालांकि यह बदलाव 1 जून से ही होने वाला था। अभी तक सरकार इस नियम को 5 बार टाल चुकी है। इस नियम का केंद्र सरकार ने 2019 में ही ऐलान किया था, जिसे जनवरी 2021 में सबसे पहले लागू करने की बात की गई थी, लेकिन अब जो है ये 15 जून 2021 से लागू होगा और गोल्ड पर हॉलमार्क आपको सभी गोल्ड पर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस video में हमने आपको डिटेल में समझाकर बता दिया है, जो कि यहाँ पर बैंकिंग रिलेटेड भी हमने जानकारी दिया है, यहाँ पर और सारी चीज़ें जैसे यहाँ पर जो है स्टोरेज रिलेटेड भी हमने जानकारी दिया, गूगल से रिलेटेड भी हमने जानकारी दिया। तो आशा करेंगे कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसी प्रकार के छोटे बड़े जानकारी के लिए, छोटे बड़े अपडेट के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।